Treatment for uh, bipolar disorder, CBT. So now we will discuss about the cognitive behavior therapy और इसके अंदर हम देखेंगे कि हम कौन सी डिफरेंट स्ट्रैटेजीज यूज़ करके क्लाइंट का जो मूड है वो बेटर कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ जो है इसमें साइको एजुकेशन है। साइको एजुकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ख़ासतौर पे बाइपोलर डिसऑर्डर के पेशेंट के पेरेंट्स के साथ, उनके केयर गिवर्स के साथ और उनके अपने साथ। क्यों? क्योंकि साइको एजुकेशन में उनको सबसे पहले ये बताया जाता है कि ये नेचर ऑफ प्रॉब्लम क्या है आ, इसका और इस प्रॉब्लम के अंदर कितना अरसा जो है वो हॉस्पिटलाइजेशन होती है, कब जो सिम्टम्स हैं वो सबसाइड होती हैं और कब साइकोथेरेपी का प्रोसेस जो है वो शुरू होता है और जब वो शुरू होगा तो उसके अंदर क्या मोड जो है उसको हम फॉलो करेंगे। तो ये चीज़ें जो हैं ये आपने उनको साइको एजुकेट करनी है। देन जो उनकी एडहेरेंस है फॉर मेडिकेशन उसको हमने एनहांस करना है। अच्छा, इसको हम एनहांस कैसे करेंगे? सिम्टम मॉनिटरिंग के थ्रू। अच्छा, जब क्लाइंट जो है अगर वो आप इसको यूँ समझ सकते हो कि जो क्लाइंट है वो हॉस्पिटल से घर चला गया है, ठीक है, और वो मेडिकेशन पे है और मेडिसिन में वो उसकी जो हिस्ट्री है वो ऐसी है कि पार्शल रमिशन होती है और फुल रमिशन की तरफ नहीं जाता और उसके सिम्टम्स आना शुरू हो जाते हैं, तो आपने उसे एक चार्ट बना के देना है और उस चार्ट के ऊपर उसे कहना है कि उसने अपनी सिम्टम्स को मॉनिटर करते रहना है। अगर उसको ये लगे कि उसके सिम्टम्स आना शुरू हो गई हैं तो डेफिनेटली उसने फ़ौरन साइकेट्रिस्ट से दोबारा कांटेक्ट करना है ताकि जो उसकी मेडिकेशन है उसको रिव्यू किया जा सके, ठीक है। इसके साथ साथ उसकी जो मेडिकेशन एडहेरेंस है वो भी डेवलप करने के लिए उसे हम चार्ट दे सकते हैं जिसके थ्रू वो अपने जो लॉग है मेडिकेशन लॉग उसको वो ऑन रखेगा और उसके अंदर पुट इन करता रहेगा जब जब वो मेडिसिन लेता रहा है। तो इन दोनों चीज़ों से ये हेल्प मिलेगी कि जो क्लाइंट का रिलैप्स है वो उसके चांसेस जो हैं वो काफ़ी हद तक कम हो जाएंगे और वो मैनेजेबल हो जाएगा। Then cognitive restructuring, once the client get stable, उसका एक्टिव फेज़ गुजर गया है, ठीक है, अब वो मेडिसिन के ऊपर स्टेबल है, तो जो उसकी कॉग्निशंस हैं हमने उसके ऊपर काम करना है। हमने ये देखना है कि कौन से थॉट्स हैं जो उसको डिस्टर्ब करते हैं जिसकी वजह से कोई इवेंट उस उसको ट्रिगर कर सकता है और वो दोबारा से रिलैप्स की तरफ जा सकता है। तो जो कॉग्निशंस हैं उसके ऊपर हम करेंगे काम एबीसी के थ्रू। उसके जो थॉट पैटर्न्स हैं वो हम आइडेंटिफाई करेंगे, फिर अनहेल्पफुल थॉट पैटर्न्स को हम हेल्पफुल थॉट पैटर्न से चेंज करेंगे with the help of cognitive identifying the cognitive distortions.
Then the problem solving. CBT हमेशा एक चीज़ को फोकस करती है कि मोस्टली लोगों को प्रॉब्लम लाइफ में इसलिए होती है क्योंकि उनके प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स जो हैं वो पुअर होते हैं। तो हमने ये भी चीज़ देखनी है कि जिस जो प्रॉब्लम क्लाइंट को अगर आ रहा है तो वो उसको सॉल्व करने की उसकी स्ट्रैटेजी क्या है और उस स्ट्रैटेजी को हम किस तरह बेटर कर सकते हैं। और ये चीज़ जो है वो हम क्लाइंट को समझाते हैं कि how the client can identify the problem, वो किस तरह डिफरेंट ऑप्शंस को जनरेट कर सकता है, फिर उसमें से जो पॉसिबल प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक होती है उसको वो यूज़ कर सके और पॉसिबल सोल्यूशन को, और जब वो पॉसिबल सोल्यूशन जो है जब उसे अप्लाई करे तो उसका जो भी रिज़ल्ट आए उसे वो रीवैल्यूएट करे और फिर देखे कि आइदर उसका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हुआ है या नहीं, और अगर नहीं हुआ then move towards the other solution. So in that way जो प्रॉब्लम सॉल्विंग की टेक्निक्स हैं ये भी इन लोगों को सिखाई जाती हैं ताकि इनकी जो लाइफ है और जो चांसेस ऑफ रिलैप्स हैं वो जो हैं वो रिड्यूस हो सकें, ताकि ये अपने स्ट्रेसफुल लाइफ इवेंट्स को जो है वो कंट्रोल कर सकें। Thank you.